हेलो सर, मेरा एक सवाल है।
Yes ma'am.
तो आप कई कॉलेजों में आकर बहुत सारे भाषण दे रहे हैं और मेरे ख्याल से बस ये एक ही जीवन है। आपने किसी की कल्पना से भी कहीं अधिक हासिल कर लिया है। एक बड़ी फाउंडेशन, ishayoga केंद्र, कई दूसरे केंद्र, कई सारे शिष्य, ये सब एक ही जीवन में। अगर कोई आम आदमी ये सब करना चाहे तो मेरे ख्याल से इसमें कम से कम तीन पीढ़ियाँ लगेंगी, जबकि आपने एक ही जीवन में इसे कर दिखाया है। तो आपकी कामयाबी का राज क्या है?
बचपन में आपने साबुन के बुलबुले उड़ाए थे? साबुन के बुलबुले? तो जब आप साबुन के बुलबुले उड़ाती थीं, क्या आपने देखा कि किसी का बुलबुला इतना बड़ा हो जाता था और आपका सिर्फ इतना बड़ा था?
हमें सांस रोककर उसे धीरे धीरे छोड़ना चाहिए, तब बड़ा बुलबुला बनता है।
हर किसी के फेफड़ों में हवा थी, मगर किसी का बुलबुला बड़ा था और किसी का छोटा। ऐसा क्यों होता है? देखिए, जब बात आती है शरीर की, तो ये मेरा शरीर है, वो आपका शरीर है। ये बिल्कुल साफ है, इसमें कोई उलझन नहीं है, है ना? ये मेरा शरीर है, वो आपका शरीर है। ये मेरा दिमाग है, वो आपका दिमाग है। मगर जब बात जीवन की आती है तो मेरा जीवन और आपका जीवन जैसी कोई चीज नहीं होती। ये एक जीता जागता ब्रह्मांड है। आप अपने सिस्टम में कितना जीवन पकड़ पाते हैं, इसी से आपके जीवन का आकार और विस्तार तय होता है। किसी को बड़ा बुलबुला मिला, किसी और को छोटा बुलबुला, पुप, वो फूट गया। आप पहचान नहीं सकते कि मेरी हवा कहाँ है और आपकी हवा कहाँ है, है ना? तो इसी तरह जब बात जीवन की आती है तो मेरा जीवन और आपका जीवन जैसी कोई चीज नहीं होती। मेरा शरीर और आपका शरीर, मेरा दिमाग और आपका दिमाग स्पष्ट होते हैं, मगर मेरा जीवन और आपका जीवन नहीं। यहाँ जीवन है, प्रचुर मात्रा में है। ये एक जीता जागता ब्रह्मांड है। आप अपने भीतर कितना जीवन पकड़ पाते हैं, ये आपके जीवन का विस्तार और फैलाव तय करेगा। एक व्यक्ति जो काम सौ सालों में करता है, कोई सिर्फ दस साल में कर लेता है, सिर्फ जीवन की तीव्रता के कारण। जब मैं कहता हूँ जीवन की तीव्रता, तो इसके कई अलग-अलग नतीजे निकल सकते हैं। देखिए, ऐसे समय रहे, उदाहरण के लिए कुछ खास कारोबार तेजी से बढ़े हैं। मान लीजिए कुछ व्यवसाय जैसे अमेरिका में लोगों पर इसकी धुन सवार है। तीन साल के अंदर किसी ने लाखों डॉलर का बिजनेस खड़ा कर लिया।
जैसे माइक्रोसॉफ्ट ने विकास किया या फेसबुक ने विकास किया या किसी और ने विकास किया। ये मुख्य रूप से तकनीकी विकास के कारण हुआ है। कोई उस तकनीक का लाभ उठा लेता है। किसी और समय में ऐसा नहीं होता तो वो अलग बात है। लेकिन अगर आप कोई ऐसी चीज बनाना चाहते हैं जो बहुत बड़ी है, बहुत महत्वपूर्ण है, बड़ा या छोटा ये मुद्दा नहीं है, महत्वपूर्ण है, तो आपको जीवन की तीव्रता चाहिए। एक चीज है कि आपने कितना सारा जीवन पकड़ा है। ऐसे मैंने पहले भी कहा कि योग व्यक्तिगत अस्तित्व की सीमाओं को मिटा देता है, मतलब एक तरह से आप ब्रह्मांड को अपने अंदर घुसने दे रहे हैं। जब ब्रह्मांड आपके खिलाफ नहीं होता बल्कि आपके अंदर घुसता है या आपका एक हिस्सा होता है, तो आपके पास भरपूर मात्रा में जीवन होता है। जब आपके पास भरपूर जीवन होता है तो आप साझा करने में संकोच नहीं करेंगे। जब आप बड़े रूप में साझा करते हैं अपने जीवन को बाकी लोगों के साथ, तो स्वाभाविक रूप से वे उसे बहुत महत्व देंगे, क्योंकि हर कोई जमा करने की कोशिश कर रहा है, कोई उसे साझा करने के लिए तैयार है, तो स्वाभाविक रूप से आपके आसपास एक बड़ा उछाल होगा। इससे कई सारी चीजें होंगी। इससे आपके बहुत से दोस्त और बहुत से दुश्मन बनेंगे। कई लोग जिनसे आप कभी नहीं मिले, आपके कट्टर दुश्मन हैं, लेकिन आपको पता नहीं क्यों। आप उनसे कभी नहीं मिले, कभी उनसे बात नहीं हुई, मगर वे कहते हैं कि मैं उसका दुश्मन हूँ। मुझे नहीं पता क्यों, मगर दुनिया में यह चलता रहता है। तो जब हम बात करते हैं कि कैसे इतने कम समय में इतना कुछ किया जा सकता है, यह कोई कम समय नहीं है, यह सैंतीस सालों की लगातार मेहनत का नतीजा है। हफ्ते के सातों दिन, हर दिन बीस घंटे, करीब पच्चीस साल, पच्चीस साल से भी ज्यादा। मैं औसतन दिन में सिर्फ ढाई घंटे सोया हूँ। नींद से महरूम नहीं, बस मैंने अपने जीवन ऊर्जाओं को इतना तीव्र रखा कि नींद कोई समस्या ही नहीं थी। कई बार मैं तीन दिन, चार दिन तक नहीं सोया, लगातार काम किया है। ऐसा नहीं कि आपने कोई दवा खा ली है और सो नहीं रहे हैं, बस उद्देश्य की तीव्रता और आप जो कर रहे हैं उसके प्रति प्रतिबद्धता के कारण। आज मैं गर्व से कह सकता हूँ कि मैंने अपने आसपास हजारों लोग तैयार किए हैं। वे सब इसी तरह पागल हो गए हैं, वे सब इसी तरह काम करने लगे हैं। ज्यादातर लोग आप नहीं जानते कि वे कब सोएँगे, कब जागेंगे, हर समय चालू चालू चालू, हफ्ते के सातों दिन।
कोई छुट्टी नहीं, कोई अवकाश नहीं, मगर हर कोई आनंदित है। अगर आप योग केंद्र आकर देखें, आपको सबसे आनंदित चेहरे दिखेंगे, मगर वे कभी छुट्टी पर नहीं गए। उनके पास कोई भी चीज नहीं है, उनकी जेब में पैसे नहीं हैं, मगर वे आनंद में हैं, क्योंकि वे जीवन के नशे में हैं, सचमुच।
Well, it's like this.
ये कुछ ऐसा है, क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि किसी खास दिन अगर आप बहुत अधिक खुश हैं और आनंद में हैं तो आप हर काम करने के लिए तैयार होते हैं, कोई समस्या नहीं है, है ना? कितना भी काम। लेकिन थोड़ी सी निराशा और आपके कदम घिसटने लगेंगे।
So I have not known frustration at all in the last thirty-seven years.
मैं पिछले सैंतीस सालों से कभी निराश नहीं हुआ हूँ। ऐसा नहीं है कि सब कुछ सही चलता है, कई चीजें उस तरह नहीं होती जैसी मैं चाहता हूँ।
That's a fact. <laughs>
दरअसल कुछ भी मेरे हिसाब से नहीं होता, यही सच है, क्योंकि मेरी उम्मीदें वहाँ ऊपर हैं। हमेशा धीरे-धीरे हर चीज में सफलता मिलती है, मगर सिर्फ मकसद और फोकस की तीव्रता की वजह से जब हमारे शुरू किए गए कुछ आंदोलनों में लाखों की तादाद में लोग जुटे, तो किसी ने मुझसे कहा, देश के एक बहुत प्रमुख व्यक्ति ने, सद्गुरु, इस तरह की भीड़ सिर्फ महात्मा गांधी के सामने जुटती थी।
Mahatma Gandhi came.
मैंने कहा नहीं, आप तुलना मत कीजिए, क्योंकि महात्मा गांधी के पास एक बहुत बड़ा फायदा था, उनके सामने एक दुश्मन था, लड़ने के लिए कोई था। जब दुश्मन मौजूद हो तो आप आसानी से भीड़ जमा कर सकते हैं। अब मेरा मकसद यह है कि मैं लगातार लोगों को याद दिलाता रहता हूँ कि आपके जीवन में एक ही दुश्मन है, वो है आप। अगर आप इस शख्स को ठीक कर दें तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, हाँ या ना? आपके पास सिर्फ एक दुश्मन है, वो है आप खुद। अगर आप इस व्यक्ति को ठीक कर दें तो जीवन बहुत बढ़िया है। तो जब कोई बाहरी दुश्मन नहीं होता तो लोगों को एक मकसद की ओर ले जाना बहुत मुश्किल होता है। मगर लोग सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में बहुत बढ़िया तरीके से आगे बढ़े हैं। कई देशों के लोग काफी दबाव डाल रहे हैं, सद्गुरु आपने भारत में काफी कुछ कर लिया है, आपको यहाँ कर रहना चाहिए, यहाँ रुकिए, ये कीजिए, वो कीजिए। मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप लोग जवान हैं। अगर आप में से हर एक में ऊर्जा और गतिविधि का जोश भर जाए तो ये देश, जो युवाओं का देश है, तेजी से विकास करेगा और एक अनोखा चमत्कार बन जाएगा, क्योंकि यहाँ युवाओं की संख्या सबसे अधिक है। आपके पास जरूरी तीव्रता और संतुलन का होना महत्वपूर्ण है।
This is important.
Without balance will make you go crazy.
क्योंकि संतुलन के बिना तीव्रता आपको पागल बना देगी। अगर आपके पास तीव्रता और संतुलन है तो हम इस देश को एक चमत्कार बना सकते हैं। इस देश में हमें जो समस्याएँ दिख रही हैं वे सब ज्यादा नहीं, सिर्फ दस सालों में गायब हो जाएँगी। अगर आप दूसरे देशों को देखें, अगर आप इस दुनिया का इतिहास देखें,
The only country which has moved,
तो जिस देश ने सिर्फ एक पीढ़ी में अपनी बड़ी आबादी को गरीबी से संपन्नता तक पहुँचा दिया, वो है चीन। मगर उन्होंने काफी जोर जबरदस्ती और पीड़ा के साथ ऐसा किया। काफी पीड़ा पहुंचाते हुए लाखों मर गए, इतनी पीड़ा, इतनी ताकत का इस्तेमाल। मगर आज भारत एक देश के रूप में ऐसी देहरी पर है जहाँ अगर हम सब लोकतांत्रिक प्रक्रिया से अगले पांच दस सालों में सही चीजें करें तो एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया के जरिए किसी बंदूक के बिना या खून बहाए बिना हम एक अरब लोगों को एक जीवन स्तर से दूसरे तक ले जा सकते हैं। मानवता के इतिहास में इस तरह की चीज कभी नहीं हुई। अभी भारत उस सिरे पर बैठा है जहाँ अगर हम अगले पांच दस सालों में सही चीजें करें तो आप इस देश को रूपांतरित होते देख सकते हैं। हम बंदूकों या खून के बिना, उस तरह की क्रांति के बिना, बस लोकतांत्रिक प्रक्रिया से ऐसा कर सकते हैं। हम उस देहरी पर बैठे हैं। बस हमें देहरी पर अधिक लंबे समय तक नहीं बैठना चाहिए। हमें अगला कदम उठाना चाहिए और अगला कदम। लोगों की एक पीढ़ी के रूप में यह हमारे हाथ में है, हमें वो करना होगा।
we need to do that.